So hello everyone, with great morning here I am a Tabarak Hussain motivational speaker. आज हम आपको फेसबुक के माध्यम से एक बहुत ही प्यारा मैसेज देने जा रहे हैं, जहां पे आपको बहुत ही अच्छी लर्निंग मिल जाएगी, सीखने को मिलेगी। Indian business tycoon Dhirubhai Ambani, सब कोई जानता है, आज दुनिया का सबसे अमीर व्यक्ति। कल मैंने उसका एक स्टेटमेंट पढ़ा, उन्होंने अपने स्टेटमेंट में लिखा कि जब बचपन में हम नौकरी किया करते थे तो मुझे ढाई सौ रुपये की पगार मिलती थी, ढाई सौ रुपये सैलरी मेरी थी। और जब मुझे ढाई सौ रुपये मिलता था तो मैं जाके क्या करता था कि होटल में ढाई सौ रुपये का चाय पी जाता था और लोग हम पर हंसते थे, मजाक उड़ाते थे, ताना करते थे और कहते थे कि यह इंसान पागल है, परिवार को छोड़ के, बाल बच्चे को छोड़ के, बीवी को छोड़ के, माँ बाप को छोड़ के जो पैसे सैलरी से मिल रहा है और वो पैसे ले जाकर चाय पी रहा है, कितना पागल इंसान है। और मैं आपको बता दूं कि जब मैं वो ढाई सौ रुपये का चाय पीने होटल में जाता था, हालांकि चाय तो बाहर में भी मिलती थी, पाँच रुपये का चाय वही चाय था और ढाई सौ रुपये का चाय वो भी चाय वही था, लेकिन जब हम ढाई सौ रुपये का चाय पीते थे तो सिर्फ हम ये जाकर देखते थे कि वहाँ पर जो अमीर लोग आके बैठते हैं और वो ढाई सौ रुपये का चाय पीते हैं, आखिर आपस में एक दूसरे के बीच बात क्या करते हैं। और इस चीज़ को देखने के लिए मैं ढाई सौ रुपये का चाय पीता था। और मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, बड़े ही मज़े की बात है कि जब हम ढाई सौ रुपये का चाय वहाँ से पी के निकलते थे तो ढाई सौ करोड़ कैसे कमाना है जीवन में, इस चीज़ की सीख लेकर आ जाते थे। इससे ये चीज़ पता चलता है कि दुनिया में संगत का असर बहुत ही ख़तरनाक होता है। जैसी आपकी संगत होगी वैसे ही आपका फ्यूचर में आप परिणाम मिलेगा। अगर आप ऐसे सर्कल में हैं जहाँ पे आपका self growth, self development, self improvement, personality development की बात नहीं हो रही, आप जीवन में कैसे कामयाब होंगे, भले ही आपका दोस्त दोस्त कितना ही इंपॉर्टेंट है आपके लाइफ में, आपका सर्कल बहुत ही अच्छा है, आपके दोस्त बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए, पांच लोगों का दोस्त है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है वो आपके जीवन में, लेकिन अगर उस सर्कल में आपके ग्रोथ की और वो अपने खुद की ग्रोथ और आपके ग्रोथ, खुद के बिजनेस और आपके बिजनेस की ग्रोथ की बात नहीं हो रही है, सेल्फ इम्प्रूवमेंट की बात नहीं हो रही है, पर्सनालिटी डेवलपमेंट की बात नहीं हो रही है, तो अभी आप उस संगत को छोड़ दीजिए, नहीं तो आपका बेड़ा को गर्क कर देगा। कोई ज़रूरत नहीं है ऐसे लोगों का जीवन में संगत बनाने का जो आपके ग्रोथ की बात नहीं करे, जहाँ पे आपका ग्रोथ का बात नहीं हो। आजकल हम लोग क्या करते हैं, सोशल मीडिया पे हो या कहीं समाज में हो, सोसाइटी में हो, कहीं चौक चौराहे पे हो, बैठ के क्या करते हैं, लोगों के बारे में हम क्या करते हैं, शिकायतें करते हैं, लोगों लोगों की प्रशंसा करते हैं, लोगों की शिकायत करते हैं, लोगों की आलोचना करते हैं, लेकिन अपना ग्रोथ के बारे में कोई नहीं बात करता है। कैसे हम जीवन में आगे बढ़ेंगे, कैसे सफल होंगे, कैसे हम आ, कामयाबी की ओर जाएंगे, कोई बात नहीं करता। एक दूसरे की प्रशंसा करना, एक दूसरे की अवहेलना करना, एक दूसरे की आलोचना करना, यही राजनीतिक होती है और यही आ, क्या कहते हैं पंचायती होती है। हम बैठ के दूसरों की पंचायती करते हैं, अपने ग्रोथ की बात नहीं करते हैं। तो अगर आप अपने ग्रोथ की बात नहीं कर रहे हैं, आपके सर्कल में आपके बिजनेस सर्क आपके पार्टनर जो भी जितने सारे पार्टनर्स हैं, जितने सारे फ्रेंड सर्कल हैं, वहाँ पे अगर बिजनेस ग्रोथ की, आपके ग्रोथ की बात नहीं हो रही तो भैया अभी ही आप ऐसे संगत को छोड़ दीजिए, नहीं तो आपका बेड़ा गर्क कर देगा। आपने देखा होगा हमारे समाज में, हमारे सोसाइटी में, अगर आपके समाज में, आपके सोसाइटी में दस गो इंजीनियर है ना, डेफिनेटली आपका बेटा इंजीनियर ही बनेगा। अगर आपके सर्कल में दस गो आईएएस है ना, डेफिनेटली आप कोशिश करेंगे कि आप अपने बच्चे को डॉक्टर बनाएं। आपने देखा होगा कि कहीं आप, हम लोग बचपन में पढ़ते थे, बाहर में लॉज में रहते थे, स्टडी करते थे। अगर हमारे आसपास में दस लड़के की संगत अच्छा रहता था और अच्छा स्टडी करता था तो हम उसके संगत में रहते थे, तो उसके संगत में रहते रहते हम भी वही बन जाते थे जो वो वो बनता था। ऐसा होता है। तो टोटली डिपेंड करता है कि आपके संगत में, अगर आपका सर्कल में आपके सेल्फ इम्प्रूवमेंट की बात नहीं हो रही है, बिजनेस ग्रोथ कैसे करना है बात नहीं हो रही है, कोई नया स्किल सीखने की बात नहीं हो रही है, तो भैया आप संगत को छोड़ दो, नहीं तो समझ लो आपकी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी। कोई फ़ायदा नहीं है। भले ही वो दोस्त आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट है, मैटर नहीं करता है, लेकिन अगर आपके बढ़ने की, आपके कामयाब होने की, आपके सफल होने की बात नहीं हो रही है, एक दूसरे की आलोचना किया जा रहा है, एक दूसरे का गीबत किया जा रहा है, लोगों को कैसे नीचे करना, लोगों का पैर पकड़ के कैसे खींचना है, ऐसी बातें हो रही है, तो भैया आप संगत छोड़ दो, नहीं तो आप बर्बाद हो जाओगे। क्योंकि आपका वर्तमान ही आपका भविष्य तय करता है। वर्तमान में आप क्या करते हो, वर्तमान में आपका किसके साथ संगत है, कैसे लोगों के साथ बैठते हो, कैसे लोगों के साथ उठते हो, क्या कर रहे हो प्रेजेंट टाइम में, यही सारा चीज़ डिपेंड करता है आपका भविष्य। जैसे वर्तमान में आप करेंगे वैसे ही आपका भविष्य में आपका परिणाम मिलेगा। तो कोशिश है कि आप अच्छे लोगों का संगत बनाइए और अच्छे लोगों के बीच रहिए, हमेशा लर्निंग पे फोकस करिए। हम लोग क्या करते हैं, सोशल मीडिया पे आके बिना मतलब का पड़े रहते हैं, एक दूसरे के बारे में गीबत करते रहते हैं, एक दूसरे की आलोचना करते रहते हैं, इसको नीचे गिराना, उसको ऊपर दिखाना, बस यही करते हैं। क्या लगता है ये सब कर लेने से हम जीवन में कामयाब हो जाएंगे? नहीं हो सकते भैया। जीवन में कामयाब आप तभी हो पाएंगे जब आप खुद पर मेहनत करना शुरू करेंगे। और कोई इंसान खुद पे मेहनत नहीं करना चाहता। बड़ी दुख की बात है कि खुद पर मेहनत करना कोई नहीं चाहता है। दूसरों के जीवन में पड़ा हुआ, दूसरों का दूसरों का पैर पैर पकड़ के खींचने में लगा हुआ, दूसरों को नीचे दिखाने में लगा हुआ है, खुद को आगे कैसे बढ़ाना है, कैसे हम आगे बढ़, इस बात की कोई चर्चा ही नहीं करता है। तो कोशिश है संगत बनाइए, खुद के बारे में सोचिए, खुद कैसे जीवन में कामयाब होंगे, कैसे आप सफल हो सकते हैं, इस चीज़ की इस चीज़ को सोचने की आवश्यकता है। और बहुत ही इम्पोर्टेंट बात यह है कि समय का कदर करिए। मैं हम बार बार इस चीज़ को कहते हैं कि भैया समय का कदर करिए, समय बहुत ही मूल्यवान है, इस चीज़ का कदर करिए। अल्लाह ताला सब दिन हर किसी को चौबीस घंटा देता है, आपको भी चौबीस घंटा दिया, मुझे भी चौबीस घंटा दिया, सबको चौबीस घंटा दिया। आप क्या करते हैं, आठ घंटा मान लो कि चलो भाई हम नौकरी चाकरी करते हैं, काम धंधा करते हैं, आठ घंटा हमारा उसमें चला गया। चलो ठीक है, आठ घंटा हम सोने में निकाल देते हैं, सोलह घंटा बचा आठ घंटा। ये आठ घंटा भैया जाता कहाँ है? क्या करते हो आठ घंटा? कभी खोजने की कोशिश किए हो ये आठ घंटा जाता क्या है? पता ही नहीं चलता है। आठ घंटा चलो नौकरी चौकरी किए, नौकरी करते हैं, ऑफिस गए, बिजनेस में आठ घंटा बिता दिए, आठ घंटा आप चलो भाई सोने में चला गया, बचा तो आठ घंटा ना, कहाँ जाता है? कभी खोजने की कोशिश किए? वो आठ घंटा आपका सोशल मीडिया पे एक दूसरे का गीबत करना, एक दूसरे का चुगली करना, एक दूसरे की आलोचना करना, इसी चीज़ में जा रहा है। तो कभी ज़िंदगी में आप कामयाब हो सकते हैं? कभी नहीं होंगे भैया, ज़िंदगी में नहीं हो सकते आप। लिख के लो, नोट कर लो आप। तो जो आठ घंटा आपका बचता है, कोशिश करना है कि हम अपने जीवन में कैसे कामयाब होंगे। खुद पे दीजिए ना, खुद को टाइम देना शुरू करिए। कोई इंसान खुद को टाइम ही नहीं दे रहा है, सब कोई बिजी है दूसरे के चक्कर में, सब कोई भाग दौड़ रहा है दूसरे के चक्कर में, भागे जा रहा, भागे जा रहा, भागे जा रहा, टेंपल रन की तरह भागे जा रहा, भागे जा रहा है, साला मंजिल तक कोई पहुंच ही नहीं रहा है। तो ज़रूरी है कि आप खुद पे टाइम दीजिए और ख़ुद को लर्निंग पे फोकस करिए। सबसे इम्पोर्टेंट बात, लर्निंग पे फोकस करिए। अगर जीवन में कामयाब होना है तो खुद को एजुकेट करना पड़ेगा। जब तक आप खुद को एजुकेट नहीं करेंगे तो आप कामयाब हो नहीं सकते, ये लिख लो आप। खुद को एजुकेट करिए, सोशल मीडिया से दूर रहिए। सोशल मीडिया पे जब भी आप आते हैं तो एक दूसरे की आलोचना नहीं करना, किसी की प्रशंसा नहीं करना, लाइक करने में, कमेंट करने में टाइम बर्बाद नहीं करना है। समय बहुत ही मूल्यवान है, समय की इम्पोर्टेंसी को समझिए, उसकी कदर करिए। जो भी समय आपके पास बचता है, कोशिश करिए कि हम अपने आप को कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं, हम अपने आप को कैसे सुधार सकते हैं, हम अपने आप को कैसे बदल सकते हैं, कैसे हम जीवन में आगे बढ़ेंगे, कैसे हम कामयाब हो सकते हैं, ये सारी चीज़ों के बारे में जानने की कोशिश करिए, तभी आप सफल हो पाएंगे ज़िंदगी में।